हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे ट्रेडिशनल anarsa और ये anarsa हम बनाएंगे गुड़ और चावल के साथ। तो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है ये। ये हमारी पारंपरिक डिश है और भारत के हर कोने में किसी न किसी तरह से इसे ज़रूर बनाया जाता है। इसे arisa, arisa pitha, ariselu और gud pitha बहुत सारे नामों से जाना जाता है। तो आज हम बनाएंगे चावल और गुड़ का यूज़ करके ये टेस्टी पारंपरिक डिश, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। बस थोड़े से टिप्स फॉलो करने होंगे आपको और वो टिप्स मैं आपको बताऊंगी, जिससे एकदम परफेक्ट anarsa हम बना सकते हैं। बाहर से क्रिस्पी और अंदर से नरम मुलायम anarsa हम बनाकर तैयार करेंगे। रेसिपी काफ़ी सिंपल है और घर पर पड़ी हुई दो तीन चीज़ों से ही ये anarsa बन जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं बनाना। anarsa बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ लेंगे आधा किलो चावल, मतलब 500 ग्राम चावल मैंने यहाँ पे लिया है। ये चावल छोटे दाने वाला अरवा चावल मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। तो ये देखिए इस तरीके का अरवा चावल छोटे दाने वाला मैंने यूज़ किया है। आप चाहें तो यहाँ पे बासमती चावल भी ले सकते हैं। अब चावल को हमें अच्छे से वॉश करना है। वॉश करने के बाद इसको हम सोक करके रहने देंगे ओवरनाइट। तो ये देखिए मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है और अब इसको हम सोक करेंगे रात भर या छः से आठ घंटे के लिए आप इसे सोक करने दे सकते हैं। तो ये देखिए रात भर मैंने इसे सोक करने दिया है तो चावल अच्छे से फूल गए हैं, ये देखिए। तो अब हम क्या करेंगे, जितना पानी है उसे ड्रेन कर लेंगे। और ये देखिए चावल को मैंने अलग कर लिया है, पानी निकाल दिया मैंने इसमें से। और अब एक सूखे साफ कॉटन के कपड़े पे चावल को हम फैला देंगे। ऐसे क्या होगा, चावल में जितना एक्स्ट्रा पानी है वो कपड़ा एब्जॉर्ब कर लेगा और चावल थोड़े सूखे सूखे हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से चावल को फैला देंगे हम कपड़े पर और इसे हमें आधे से एक घंटे के लिए रहने देना है इसी तरीके से कपड़े के ऊपर, ताकि चावल जो है थोड़े खिले खिले हो जाएं, थोड़े सूख जाएं। उसके बाद हम चावल को ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए आधे से एक घंटे के बाद चावल हमारे कुछ इस तरह के हो गए हैं, सूख गए हैं थोड़े से और हाथों में चिपक भी नहीं रहे हैं। ये चावल अब बिल्कुल रेडी हैं ग्राइंड करने के लिए। तो बस अब चावल को हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए चावल को मैं इकट्ठा कर लेती हूँ। बिल्कुल परफेक्टली ये चावल सोख हुए हैं और आइए अब इन्हें ग्राइंड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ग्राइंडर ले लिया है, इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम चावल को ग्राइंड करेंगे। तो पहले आधा चावल मैं इसमें ले रही हूँ और इसको फाइनली ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए चावल को मैंने ग्राइंड कर लिया है, ये फाइन पाउडर बन गया है। अब इसको हम छान लेंगे। तो एक छन्नी से इस तरीके से इसे छान लेना है ताकि इसमें जो चावल ग्राइंड नहीं हो पाया है, जो बड़े दाने हैं वो अलग हो जाए और जो फाइन चावल का आटा है वो नीचे चला जाए। परफेक्ट anarsa बनाने के लिए इसी तरह से चावल का आटा तैयार किया जाता है। तो इस तरीके से ये देखिए फाइन चावल का आटा बोल में जमा हो गया है और जो बड़े दाने हैं वो छन्नी में रह गए हैं। तो इसी तरीके से सारे चावल को हम ग्राइंड कर लेंगे और उसका इस तरह से आटा तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए सारे चावल को मैंने ग्राइंड करके फ़ाइन पाउडर बना लिया है उसका। अब हम चलते हैं गुड़ की चाशनी बनाने की तरफ। तो यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम गुड़, जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है ताकि इन्हें मेल्ट करने में आसानी हो। और एक चौथाई कप इसमें डालेंगे पानी, मतलब थोड़ा सा पानी डालना है बस गुड़ को मेल्ट करने के लिए। गुड़ चावल का आधा लेना है, मतलब मैंने यहाँ पर 500 ग्राम चावल लिए हैं तो यहाँ 250 ग्राम गुड़ लेना है। तो गुड़ को हम मीडियम फ्लेम पर इस तरह से मेल्ट होने तक इसे पकाएंगे। ये देखिए धीरे धीरे जो गुड़ है वो मेल्ट हो जाएगा। ये देखिए गुड़ की हमारी चाशनी भी बहुत जल्दी से बन जाती है क्योंकि इसमें हमने बहुत कम पानी डाला है। तो आप देख सकते हैं गुड़ पूरा मेल्ट हो गया है। इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पर जब तक कि हमारी चाशनी तैयार ना हो जाए। बीच बीच में इसे चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए ठंडे पानी में हम थोड़ी सी बूंदें डालेंगे गुड़ की चाशनी की। और ये देखिए चाशनी पानी में डिज़ोल्व हो जा रही है, इकट्ठी नहीं हो रही, मतलब चाशनी अभी तैयार नहीं हुई है। इसे हम एक दो मिनट के लिए और पकाएंगे। एक दो मिनट के बाद ये चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है, ये देखिए। और इसको हम फिर से एक बार चेक कर लेते हैं पानी में डालकर। तो ये देखिए दो तीन बूंदें डाल देंगे पानी में चाशनी की और आप देख सकते हैं चाशनी अब फैल नहीं रही है, इकट्ठी हो रही है। और इसे जब हम बाहर निकालेंगे तो ये सॉफ्ट बॉल कंसिस्टेंसी में आ गई है। आप देख सकते हैं सॉफ्ट बॉल की तरह है ये। तो बस ये चाशनी हमारी तैयार है। इसी स्टेज तक हमें चाशनी को पकाना है। अब हमें तुरंत गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। और अब इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून घी। घी को अच्छे से चाशनी में मिक्स कर लेंगे। तो गुड़ की चाशनी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा जो हमने तैयार करके रखा था। तो इसे हम बैचेस में ऐड करेंगे। तीन या चार बैचेस में हम आटे को ऐड करेंगे। ऐसे क्या होगा, ये जो आटा है अच्छे से चाशनी में डिज़ोल्व हो जाएगा और मिक्सचर में लम्स नहीं पड़ेंगे। इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके चावल का आटा चाशनी में ऐड करते जाएंगे और इस तरह से मिलाते जाएंगे। मिलाने के लिए यहाँ पे आप विस्क का यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्लेम बिल्कुल ऑफ है। फ्लेम ऑफ करने के बाद ही हमें चावल का आटा इस चाशनी में मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके मैं चावल का आटा डालते जा रही हूँ और विस्क की सहायता से इसे मिलाते जा रही हूँ। अगर विस्क आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्पून से भी कर सकते हैं, लेकिन विस्क से बहुत ही ईजीली चावल का आटा मिक्स हो जाता है और इसमें लम्स भी नहीं पड़ते हैं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी लम्प नहीं बन रहा है मिक्सचर में। तो दोस्तों इस तरह से आप अगर बनाएंगे anarsa तो एकदम परफेक्ट anarsa आपका बनकर तैयार होगा। और जितना बचा हुआ चावल का आटा है सब मैंने डाल दिया है यहाँ पे। और ये देखिए इसे मैंने गुड़ की चाशनी में मिक्स कर दिया है। आप देख सकते हैं मिक्सचर एकदम गाढ़ा हो गया है।
ये जब ठंडा होगा तो और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, बिल्कुल डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बिना लंप का अच्छा सा मिक्सचर बनकर तैयार है। अब इसमें हम डालेंगे आधा टीस्पून इलायची का पाउडर फ्लेवर के लिए और इलायची पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके साथ। और अब इस मिक्सचर को अब हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये मिक्सचर एकदम गाढ़ा होकर डो के फॉर्म में आ जाएगा। ये देखिए मिक्सचर हमारा बिल्कुल ठंडा हो गया है anarsa का और ये एकदम डो के फॉर्म में आ गया ये देखिए। तो मिक्सचर बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। अगर ऐसा हमारा डो के फॉर्म में आ जाएगा मिक्सचर तो anarsa बहुत ही बढ़िया बनेगा। और जब हम अनरसे को फ्राई करेंगे ऑयल में तो वो टूटेंगे भी नहीं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसा ही मिक्सचर होना चाहिए। इससे मैं काफ़ी आसानी से इस तरह से बॉल्स बना पा रही हूँ। तो बिल्कुल परफेक्ट मिक्सचर है। तो आइए anarsa बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हाथों को थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेंगे और अब यहाँ पे मैंने लिया है 50 ग्राम के लगभग तिल, सफ़ेद वाला तिल मैंने यहाँ पे लिया है। और अब anarsa का जो मिक्सचर हमने तैयार किया था उसमें से छोटे छोटे पोर्शंस निकालते जाएंगे इस तरीके से और उसके बॉल बना लेंगे और उसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये पेड़े के शेप में आ जाए। और अब इस पेड़े को हम क्या करेंगे, तिल में चारों तरफ से कोट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और थोड़ा सा इसे दबाकर चपटा कर लेंगे। तो ये देखिए एक anarsa हमारा तैयार है। इसे प्लेट में रखते जाएंगे। इसी तरीके से सारे अनरसे बनाकर हम तैयार करेंगे। इतने मिक्सचर से यहाँ पर 20 anarsa बनकर तैयार हो जाते हैं मीडियम साइज़ के। आप चाहें तो छोटे साइज़ के भी बना सकते हैं। ये देखिए, आप चाहें तो बॉल के जैसे भी अनरसे बना सकते हैं। तो ये देखिए anarsa बनाकर मैं प्लेट में रखते जा रही हूँ। ये देखिए कुछ anarsa बनाकर मैंने रख लिया है। आइए अब इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो फ्लेम मीडियम कर देंगे। और अब अनरसों को हम फ्राई करेंगे। तो एक एक करके अनरसों को हम ऑयल में डालेंगे। जितने अनरसे एक साथ ऑयल में आ जाए उतना हम इसमें डालेंगे और इसको फ्राई करेंगे। इसे फ्राई करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही फटाफट ये फ्राई हो जाते हैं। एक मिनट के अंदर ही ये अनरसे फ्राई हो जाते हैं। और जब अच्छा सा कलर आ जाए और अनरसे कुरकुरे हो जाए तो हम इन्हें निकाल लेंगे। अलट पलट करके अनरसों को हम चारों तरफ इवनली अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अनरसे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, कलर बहुत बढ़िया सा आ गया है और इनको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा है हमें, एक मिनट के अंदर ही ये फ्राई हो गए हैं। तो अब इन्हें हम निकाल देंगे ऑयल से और इनको प्लेट में रखेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं देखने में, एकदम परफेक्ट अनरसे बने हैं और ये तेल में डालने के बाद फटे भी नहीं हैं, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से हमें सारे अनरसों को फ्राई कर लेना है। इन्हें मैं प्लेट में रख लेती हूँ। लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी।
इसी तरीके से सारे anarsa हम फ्राई करेंगे। ये anarsa बहुत ही फटाफट बन जाते हैं और बनाना काफ़ी आसान है, आपने देख ही लिया है इसकी रेसिपी। बस थोड़ी सी बातों का हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए तैयार है हमारे कुरकुरे टेस्टी anarsa. बाहर से एकदम क्रिस्पी बने हैं और अंदर एकदम नरम मुलायम। तो इसी तरीके से ये देखिए मैंने सारे anarsa को फ्राई कर लिया है। anarsa हमारे तैयार हैं। इन्हें ठंडा होने के बाद हम सर्व कर सकते हैं। इन्हें एयर टाइट कंटेनर में पैक करके पंद्रह दिन तक आप स्टोर भी कर सकते हैं और मज़े से इसे एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों, तैयार है हमारे टेस्टी ट्रेडिशनल anarse. आपको मैं एक anarsa तोड़ कर दिखाती हूँ। anarsa हमारा एकदम परफेक्ट बना है। आप देख सकते हैं बाहर से एकदम कुरकुरा है और अंदर से एकदम नरम मुलायम। तो दोस्तों आई होप anarsa की ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस video को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे channel को ज़रूर Subscribe कर लीजिए ताकि आगे भी मैं आपके लिए ऐसी ही रेसिपीज़ लाती रहूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं एक ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ नए video में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।